प्यारे बच्चो आपने अभी देखा कि जब हम नक्षों की बात करते हैं तो कुछ चीदें बहुत ज़रुरी होती हैं जैसे पहली बात जिसका ध्यान हमें रखना चाहिए वो है दिशा और दिशा के साथ साथ दूसरी चीज जो हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत है वो है कि हमें कितनी दूर जाना है किसको प्रदरशित करना है और यह दूरी हम प्रदरशित करना चाहते हैं तो उसके लिए पैवाना भी ज़रूरी है और तीसरी और बहुत महत्पूल बात है कि नक्षे में हम जिन स्थान को जिन जगों को जिस चीज को दिखाना चाहते हैं उसक उत्तर और दक्षिन हम सब ये भी जानते हैं कि जिस दिशा से सूर्य का उदय होता है उसे पुरू की दिशा मानी जाती है और यदि हमको पुरू दिशा एक यदि मालूम हो जाए या कोई भी एक दिशा मालूम हो जाए तो हम बाके तीन दिशाओं को बहुत अच्छी तरह से प्रदर्शित कर सकते हैं यहां आप देखिएगा एक व्यक्ति खड़ा हुआ है और उसका मुझ उक्ते वे सूरी की तरफ है तो उक्ते वे सूरी की तरफ है थी व्यक्ति देख रहा है तो हम कह सकते हैं कि इस व्यक्ति के सामने के दिशा पूरो दिशा है और इस व्यक्ति के पीछे की दिशा इसके लिए पशिम की दिशा है जी हाँ जिस तरब आप बैठे हुए है तो वो इस वक्ति के लिए पशिम की दिशा है और इसके दायने हाथ तरफ की जो दिशा है वो दक्षिन की दिशा होगी इसके लिए और इसके बाया हाथ तरफ की जो दिशा होगी वो जमीन पर खड़ी इस स्थितिय में बात कर रहे थे लेकिन जब आप नक्षे की बात करते हैं और नक्षे जब दिवार पर टंगे हो तो वहां हमें दिशाओं करना परता है इसके लिए सबीने यह माना कि जब कोई नक्षा दिवार पर टंगा हुआ है तो उपर की दिशा को उ ये दो प्रमुक दिशा हैं इस और देखें गे यह वह 9 00 bunu कहेंगे यह वाली जो दिशा है उत्तर के दिशा है और इधार जो दिशा होगीिपोर्ण के दिशाह होगी और इस तरब जो होगी परश्रियम के दिशा होगी। यह तो चार मुख्य दिशाओं को आपने प्रदर्शित किया एक बगफिर्स मत दोहराओं यह उत्तर के दिशा यह दक्षण के दिशा यह पुडो के दिशा और यह पर्श्यम के दिशा इन दिशाओं के मत दिखाना चाहें तो उने भी हम प्रदर्शित करते हैं और इन्हें ह इन उपदिशाओं को प्यदर्शित करती है और इन उपदिशाओं का भी ध्राम करेंड किया जा सकता है। तो हाला कि जो हिंदु संस्कृति हैं वहाँ पर इनके अलग चार चार नाम दिये हुए हैं जिनने हम इशान, आगने, नेरितर, वाइव कहते हैं। लेकिन नक्षोने इन्हें हम इन मुल दिशाओं के नामों से संबंदित करके बनाते हैं। जैसे देखिये आपने देखा यह उत्तर के दिशा है और यह पुर्व के दिशा है। ऑर यह जो दिशा होगी जो पुर्व और दक्षेण के बीच है इसका हम नाम करन करते हैं। पूर्वर दिशह द्शेन पूर्वर दिशह इसकी तरब देखिए यह जो दिशह है रहे हैं दक्षेन और पॉर्षेन के भीर हैं ऊसका नामकरन होगा दक्षेन पॉर्वर दिशह इसका के बारे होने हम आप सोच entrepreneur किया होगा यह जो दिशอยे है वह jeder है ऊसीक दिशेन और उत्त उत्तर दक्षिन के बीश की दिशाओं को नाम लेते हैं तो हर बार नाम में या तो उत्तर पहले आता है या दक्षिन पहले आता है जैसे उत्तर पूरू उत्तर पश्चिप दक्षिन पूरू और दक्षिन पश्चिप तो यह चार दिशाओं और चार उप दिशाओं हुई औ आपने इनका नाम करन भी सीख लिया अब आप कल्पर करिये इन आठों दिशों के बीच में भी कुछ रिखाया खीची जाएं तो हमें आठ उप दिशों हैं और मिलेंगी और इनका नाम करन कैसे करेंगे यह बहुत आसान है इसे आप गौर से देखिए आप समझ जाएंगे कि हमें ऐख नाम करना वें और आप पहचान में तो आपको नाम को याद करने की जुर्त ने पड़ाइगे आइए हम आँ देखते हैं आपने जाना कि यह उत्तर दिशा है और यह जो दिशा इसे आपमें उत्तर उत्तर गूरो क이나 गौरी कि इसीज के बीच ज़ो दिशा है तो उत्तर पुर्व की बीच में है तो इसमें हम मोल दिशा का नाम पहले लेंगे और उप दिशा का नाम बाद में लेंगे तो ये जो उत्तर और उत्तर पुर्व की बीच रेखा जा रही है वो प्रदरशित करगी उत्तर उत्तर पुर्व दिशा को अब आगे आईए हम इस तो इस बीश की दिशा का नाम होगा पुर्व उत्तर पुर्व और आके बढ़ी है ये पुर्व है और ये वाली दिशा का नाम करें आपने किया है दक्षेट पुर्व तो ये जो इनके बीश की दिशा होगी वोगी पुर्व दक्षेट पुर्व और आगे आए इस दिशा के बारे में बात करिए यह दक्षेण और दक्षेण पुरू के ठीक बीश में है तो इस दिशा का नाम होगा दक्षेण दक्षेण पुरू ठीक इसी तरह से इन दिशाओं का भी हम नाम करेंड करेंगे आप इसे बहुत आफानी से देख सकते हैं यह दक्षेण और दक्षेण प इस दिशा का नाम होगा उत्तर-पर्षी.강. में अत्तर-पर्षी हमें इस अनाम करें रही नाम करते हैं थोड़ी कोशिश करने के बाद आप इस पैटर को पहचा आएंगे, और बहुत अच्छी तरह से इनके नाम को बता सकेंगे। तो आपने देखा कि इस तरह से दिशाओ और उपडशाओं को हम मिलाएं तो शोला उपडशाओं और दिशाओं हमें मिलती हैं जिनки मदद से हम इसकते हम किसी नक्षे में किसी आपने आपने किसी विशज स Curtain को सर्वेत में तो इस विशेस स्थान को बता सकते हैं कि कोई इस्थान कहां परिस्थित है। हम इसके आगे इस बात को और बहुत अलग तरीके से देखेंगे।